हेलो, आज हम इस वीडियो में cookies क्या है, इसके फ़ायदे क्या है और इसके नुकसान क्या है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं cookies क्या है। Cookies एक प्रकार का टेक्स्ट फाइल होता है जिसमें उपयोगकर्ता के डिटेल जैसे नाम, सर्च कीवर्ड, पता, मोबाइल नंबर, जन्मतिथि इत्यादि जो कुछ भी हम वेबसाइट पर अपना इन्फॉर्मेशन दर्ज करते हैं वो सब cookies में सेव होती है। जब इंटरनेट पर कोई वेब पेज खोलते हैं तब डिवाइस में एक छोटा टेक्स्ट फाइल सेव हो जाता है जिसे cookies कहा जाता है। Cookies को web cookies, internet cookies, browser cookies और एचटीटीपी cookies भी कहा जाता है। इसका उपयोग हमारे ब्राउज़र गतिविधि को स्मरण रखने के लिए और फिर उसी वेब पेज के खुलने पर स्मरण रखने के लिए किया जाता है। Cookies से online shopping, cards, page customization और ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में बहुत सहायता मिलती है। Cookies कोई कंप्यूटर प्रोग्राम नहीं होते और ना ही डिवाइस को किसी प्रकार की क्षति पहुंचाते हैं, किंतु इससे हमारे प्राइवेसी को खतरा ज़रूर हो गया है क्योंकि आज लगभग सभी वेबसाइट्स cookies का इस्तेमाल करती हैं। Cookies से ये पता लगाया जा सकता है कि आप कब किस वेबसाइट को खोलते हैं। इसके साथ उस वेबसाइट पर दिए गए इन्फॉर्मेशन भी cookies में सेव होती है। अब हम ये जानेंगे कि cookies के फ़ायदे क्या है। तो इसके फ़ायदे हैं, इसमें ब्राउज़र के पुरानी गतिविधियों को देख सकते हैं। इसमें एक ही कार्य को बार-बार करने की ज़रूरत नहीं होती है। Cookies की वजह से इंटरनेट बैलेंस की भी बचत होती है। इससे वेबसाइट जल्दी खुलते हैं। ये समय के साथ स्वयं हट जाता है या फिर हम खुद इसे हटा सकते हैं। तो ये cookies के फ़ायदे हैं। इसके बाद हम ये जानेंगे कि cookies के नुकसान क्या है। तो इसके नुकसान है, कभी-कभार इसमें टाइम की भी बर्बादी हो जाती है। इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इससे प्राइवेसी भी लीक हो सकते हैं। तो ये cookies के नुकसान है। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि cookies क्या है, इसके फ़ायदे क्या है और इसके नुकसान क्या है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।